जय हिंद फ्रेंड्स, मैं शिव आपका स्वागत करता हूं। Friends, civil services mains point की सीरीज की श्रृंखला की जो है यह दूसरे दूसरे भाग की हम बात कर रहे हैं। ये दूसरा वीडियो है और इस वीडियो में जो है फ्रेंड्स UPSC सिलेबस के जो है जीएस थ्री से संबंधित जो है टॉपिक को हम कवर करेंगे। और UPSC सिलेबस के जीएस थ्री से संबंधित ये टॉपिक रहेगा। और जीएस थ्री में जो है friends Indian economy and issue related to planning और mobilisation of resource, growth, development and employment, ये सारे जो है विषय, ये सारे टॉपिक जो है पेपर थ्री में शामिल है। तो आपको ध्यान रखना है कि जीएस पेपर थ्री में UPSC syllabus GS paper three में जो है Indian economy and issues relating planning, mobilisation of resource, growth और डेवलपमेंट एंड एम्प्लॉयमेंट, ये सब टॉपिक जो है जीएस पेपर थ्री में शामिल है। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा फ्रेंड्स, टॉपिक रहेगा विधिक संस्था पहचानकर्ता यानी कि लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर, विधिक संस्था पहचानकर्ता यानी कि लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर। तो विभिन्न पॉइंट के माध्यम से हम जानेंगे कि क्या है लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर, यह चर्चा में क्यों है, विधिक संस्था पहचानकर्ता यानी कि एल ई आई ये क्या है, भारत में एल ई आई की आवश्यकता और उसका लाभ क्या है, और उसमें ये देखेंगे कि कैसे ये ऋणों की निगरानी में सहायक है, धन शोधन में सहायक है, आरबीआई के लिए जो है कैसे ये साधन के रूप में उपयुक्त है, उसके बाद अन्य लाभ, और उसके बाद लास्ट में जानेंगे global legal entity identifier foundation के बारे में। तो इस प्रमुख बिंदुओं के माध्यम से जो है हम लोग ये जानेंगे कि लीगल आइडेंटी एंटिटी आइडेंटिफायर क्या है। जानते हैं ये चर्चा में क्यों है, तो हाल ही में जो है भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई द्वारा जो है अप्रैल से जो है आरटीजीएस और नेफ्ट, आरटीजीएस और नेफ्ट यानी कि एनईएफटी, तो ध्यान रखना है कि ये दोनों ये दोनों ऐसे प्लेटफॉर्म है जिससे पैसा ट्रांसफ़र किए जाते हैं। तो आरटीजीएस और नेफ्ट के माध्यम से जो है बड़े मूल्य के लेन देन के लिए विधिक संस्था आइडेंटिफायर यानी कि लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर को शुरू करने का निर्णय लिया है। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा प्रभाव प्रारंभ की जाने वाली विधिक संस्था पहचानकर्ता यानी कि लीगल आइडेंटी एंटिटी आइडेंटिफायर अभी 50 करोड़ से अधिक के लेन देन के मामले में ही अनिवार्य किया गया है। यानी कि यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि 50 करोड़ से नीचे वाले लोग जो है इसमें नहीं शामिल होंगे, 50 करोड़ से अधिक वाले ही इसमें शामिल हो सकते हैं। अब जानते हैं कि विधिक संस्था पहचानकर्ता क्या है। जी ट्वेंटी देशों द्वारा परिकल्पित, यह जो परिकल्पित है ये जी ट्वेंटी देशों द्वारा परिकल्पित है। तो जी ट्वेंटी देशों द्वारा परिकल्पित यह बीस अंकों की एक वैश्विक संदर्भ संख्या है।
यानी कि जैसे अकाउंट नंबर होता है, पैन नंबर होता है, आधार नंबर होता है बारह नंबर का, तो उसी प्रकार जो यह बीस नंबर का वैश्विक संदर्भ संख्या है जो किसी अधिकार क्षेत्र, किसी भी अधिकार क्षेत्र में उन सभी विधिक संस्थाओं या संरचनाओं के विशिष्ट रूप से पहचान करता है जो किसी वित्तीय लेन देन के पक्षधर होते हैं। प्रत्येक देश द्वारा स्वतंत्र और शैक्षिक रूप से स्वतंत्र और शैक्षिक रूप से स्थापित स्थानीय संचालन इकाइयों यानी कि लोकल ऑपरेटर यूनिट के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर एल ई आई के कार्यान्वयन और अनुरक्षण का कार्य कौन करता है? Global legal entity identifier foundation द्वारा जो है किया जाता है। एल ई आई से संबंध सूचना सार्वजनिक रूप से निःशुल्क उपलब्ध होती है और इनकी समीक्षा, अद्यतन और सत्यापन जो है वार्षिक रूप से L O U L O U यानी कि लोकल ऑपरेटिंग यूनिट्स द्वारा किया जाता है। भारत में भारत में संस्थाएँ legal entity identifier India limited यानी कि L E I I L legal entity identifier India limited Bharat की एकमात्र जो है एल ओ यू है यानी कि लोकल ऑपरेटिव यूनिट है, इसे इसे जो है एल आई प्राप्त कर सकती है। यह भारतीय समाशोधन निगम लिमिटेड की एक सहायक संस्था है जिसे भुगतान एवं निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के तहत भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा मान्यता प्राप्त है। भारत में एल ई आई की आवश्यकता और इसके लाभ की बात करें तो ये जो है सबसे पहले ऋणों की निगरानी में जो है सहायता करता है। तो बैंकों को जो है अब उधारकर्ता यानी कि ऋणी से एल एल ई आई संख्या प्राप्त करना और इस संख्या को central reposi repository of information और लार्ज क्रेडिट्स को रिपोर्ट करना अनिवार्य है। एल ई आई तंत्र के अंतर्गत एक समेकित डाटा के कारण अब कॉरपोरेट उधारकर्ताओं को ऋण जोखिमों की जाँच करने में बैंकों बैंकों को सहायता प्राप्त होगी। एक ही संपार्श्विक यानी कि कोलेटरल के आधार पर एक से अधिक ऋण लेने पर भी रोक लगेगी, जिससे एनपीए को जो है कम किया जा किया जाना संभव हो सकेगा। अब धन शोधन के लिए, धन शोधन के मामले में भी ये सहायक है। ये वित्तीय लेन देनों को ट्रैक करना मुश्किल होता है, हालाँकि आरबीआई द्वारा नियंत्रित सभी लेन देनों के लिए एल ई आई प्राप्त करना अनिवार्य है और यह एक विशिष्ट वैश्विक पहचानकर्ता होने के चलते किसी भी लेन देन में सम्मिलित किसी भी इकाई को सरलता एवं सटीकता से पहचानने में मदद करता है। आरबीआई के लिए साधन के रूप में तो आरबीआई के लिए तो कॉरपोरेट की कारोबारियों में विशेष रूप से एमएनएन गतिविधि में बेहतर अंतर्दृष्टि प्राप्त करने के लिए सहायता प्राप्त करता है। अन्य लाभ की बात करें तो एल ई आई आंतरिक डाटा प्रवाह और जोखिम जाँच प्रक्रियाओं को बेहतर बनाएगा और लागत को कम करते हुए उद्योगों की विनियामक रिपोर्टिंग आवश्यकताओं को पूरा करेगा। Global legal identity entity identifier foundation <clears throat> जो इसका संचालन करता है, इसके बारे में जानते हैं। तो इसे जो है जून 2014 में वित्तीय स्थिरता बोर्ड यानी कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बोर्ड, वित्तीय स्थिरता बोर्ड द्वारा जो है एक गैर लाभकारी यानी कि एनजीओ एनजीओ यानी कि नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के रूप में जो है स्थापित किया गया था।
प्रबंध L E I L E I नियामक निरीक्षण समिति द्वारा किया जाता है, जो कि वैश्विक सार्वजनिक प्राधिकरणों का प्रतिनिधित्व करता है। यह वैश्विक एल ई आई सूचकांक भी प्रकाशित करता है, तो इसे भी ध्यान रखना है। तो ये जो है आज के टॉपिक थे। चलते हैं अगले टॉपिक की ओर। नेक्स्ट टॉपिक हमारे UPSC सिलेबस के जीएस पेपर तीन से ही है और जीएस पेपर तीन से जो टॉपिक है, तो जीएस पेपर तीन में सबसे पहले मित्रों बात करें तो इसमें जो है बेसिक्स ऑफ साइबर सिक्योरिटी यानी कि साइंस और Technology विषय शामिल है, तो साइबर सिक्योरिटी उसी के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद money laundering and its prevention ये भी जो है उसी के अंतर्गत आते हैं। तो इसमें आज जो टॉपिक डिस्कस करेंगे इसमें इस टॉपिक का नाम है प्रपोजल टू लेवी 18 percent GST alarms crypto crypto exchange, यानी कि क्रिप्टो करेंसी के स्थानांतरण पर जो है ऐसा प्रपोजल लाया गया है कि 18 प्रतिशत तक जीएसटी लगाया जाएगा। तो विभिन्न बिंदुओं के माध्यम से जानने का प्रयास करेंगे कि यह क्या है प्रपोजल टू लेवी 18 प्रतिशत जीएसटी अलार्म्स क्रिप्टो एक्सचेंजेस। तो पहले जानेंगे कि चर्चा में क्या है, इसके मुख्य बिंदु क्या है, क्या है क्रिप्टो करेंसी। विश्व भर में विभिन्न नाम से क्रिप्टो करेंसी है, तो कौन कौन नाम से है वो थोड़ा वो जान लेंगे। उसके बाद ब्लॉकचेन क्या होता है और लोक प्रशासन में ब्लॉकचेन का प्रयोग कैसे किया जा सकता है, क्या भूमिका है, इन बिंदुओं के माध्यम से जानेंगे। सबसे पहले दोस्त जानते हैं कि ये चर्चा में क्यों है, तो केंद्रीय आर्थिक आसूचना ब्यूरो यानी कि सेंट्रल इकोनॉमिक इंटेलिजेंस ब्यूरो ने बिटकॉइन ट्रेडिंग पर 18 प्रतिशत वस्तु एवं सेवा कर यानी कि GST goods and service tax आरोपण का प्रस्ताव पेश किया है। किसने पेश किया है? केंद्रीय आर्थिक आसूचना ब्यूरो। सूचना ब्यूरो जो है वो वित्त मंत्रालय के अंतर्गत जो है कार्यरत केंद्रीय आर्थिक सूचना ब्यूरो ने क्रिप्टो करेंसी पर जीएसटी लगाने पर एक गहन अध्ययन किया है। साथ ही यह भी सुझाव भी दिया है कि बिटकॉइन को अमूर्त अस्तियाँ यानी कि इनटैंगिबल असेट्स, जो दिखने वाली भौतिक संपत्ति नहीं होती है, उसको इनटैंगिबल यानी कि अमूर्त, जिसका कोई मूर्त रूप नहीं हो, वर्चुअल होती है, जो दिखता नहीं है, जिसे हम छू नहीं सकते हैं, तो ये जो है अमूर्त अस्थि के रूप में शामिल होती है। तो इंटेंगिबल एसेट्स वर्ग के अंतर्गत वर्गीकृत किया जा सकता है किसको? बिटकॉइन को, और इसके सभी लेन देन पर जो है जीएसटी आरोपित किया जा सकता है। बात करें मुख्य बिंदु को, मुख्य बिंदु की, तो इससे जो है सरकार बिटकॉइन ट्रेडिंग पर वार्षिक वार्षिक रूप से जो है बहत्तर हज़ार करोड़ रुपए की आय अर्जित कर सकती है। अमूर्त संपत्ति जो है वस्तुतः ऐसी परिसंपत्ति होती है जो ब्रांड की पहचान, पेटेंट, ट्रेडमार्क और कॉपीराइट कॉपीराइट आदि के मामले में जो है प्रकृति में भौतिक रूप में नहीं होती, यानी कि उसे हम देख नहीं सकते। किस किस मामलों में? तो ब्रांड की पहचान के मामलों में, पेटेंट, ट्रेडमार्क और कॉपीराइट के मामले में। अब जानते हैं क्या है क्रिप्टो करेंसी। तो क्रिप्टो करेंसी की बात करें फ्रेंड, तो क्रिप्टो करेंसी जो है एक ऐसी करेंसी है जिसे आप देख नहीं सकते, इसलिए इसे आभासी मुद्रा भी कहते हैं। सरल शब्दों में आप इसे डिजिटल रुपया या डिजिटल करेंसी भी कह सकते हैं।
क्रिप्टो करेंसी को कोई बैंक जारी नहीं करती, इसको जारी करने वाले ही इसका नियंत्रण और संचालन करते हैं। इसका प्रयोग जो है डिजिटल दुनिया में होता है। इस मुद्रा में कोडिंग तकनीक का प्रयोग होता है और इस तकनीक के माध्यम से करेंसी के लेन देन का जो है संपूर्ण लेखा जोखा होता है। इसको हैक करना जो है बहुत ही कठिन होता है। यही वजह है कि क्रिप्टो करेंसी में धो धोखाधड़ी की जो संभावना होती है वो न के बराबर होती है। इंटरनेट पर इस आभासी मुद्रा का प्रारंभ जनवरी 2009 में किया गया। कब किया गया? जनवरी 2009 में बिट बिटकॉइन नाम से हुआ। कब? जनवरी 2009 में। अब उसके बाद जानते हैं कि विश्व भर में विभिन्न प्रकार के विभिन्न प्रकार के नाम से क्रिप्टो करेंसी है, तो कौन से देश में क्या है ये जानते हैं। तो वर्तमान समय में पूरे विश्व में जो है कई प्रकार के वर्चुअल करेंसी है, यानी कि आभासी मुद्रा है। और विश्व भर में बिटकॉइन, रिपल्ड, एथेरियम, कार्डनो जैसे तकरीबन इक्कीस सौ सोलह जो है क्रिप्टो करेंसियाँ प्रचलित है, जिनका बाजार पूंजीकरण यानी कि मार्केट कैपिटल जो है एक सौ उन्नीस दशमलव चार छः अरब डॉलर के बराबर है। जैसे बात करें तो दुबई की क्रिप्टो करेंसी एमकस एमकस यानी कि एमिरात कैश, यूनाइटेड अरब अमीरात कैश। उसके बाद वेनेजुएला, वेनेजुएला का पेट्रो, एस्टोनिया का एस्टोकॉइन, रूस का क्रिप्टो रूबल, स्वीडन का इक्रोना, उसके बाद जापान का जे कॉइन। अब जानते हैं ब्लॉकचेन क्या होता है। तो ब्लॉकचेन जो है एक ऐसी तकनीक है जिसमें क्रेता और क्रेता विक्रेता के मध्य जो है सीधे पैसे का हस्तांतरण किया जाता है। ट्रांजैक्शन यानी कि हस्तांतरण में किसी भी बिचौलिए की आवश्यकता नहीं होती। ब्लॉकचेन वितरित ब्लॉकचेन जो है ये वितरित डेटाबेस होती है और इसमें लगातार कई रिकॉर्ड्स को संधारित किया जाता है जिन्हें ब्लॉक कहते हैं, जिसमें प्रत्येक ब्लॉक के अपने जो है पूर्व के ब्लॉक से जो है लिंक रहता है। इस तकनीकी में हजारों हजारों कंप्यूटर पर इनक्रिप्टेड अथवा गुप्त रूप से डाटा सुरक्षित रहता है। इसे पब्लिक लेजर भी कहते हैं। वर्तमान में दो लोगों के मध्य वर्तमान में दो लोगों के मध्य पैसों का स्थानांतरण तीसरे पक्ष के माध्यम से होता है। यह तीसरे पक्ष जो है बैंक, पेपल या money money transfer money transfer आदि होती है और इनमें इनमें इन लेन देन के लिए सेवा शुल्क भी अधिक देना पड़ता है, जबकि ब्लॉकचेन में जो है तीसरे पक्ष की आवश्यकता नहीं होती। ब्लॉकचेन तकनीक में किए गए ट्रांजैक्शन में बहुत कम समय लगता है। यह यह एक डिजिटल खाता है जिसमें लेन देन और सूचनाओं का जो है अस्थायी रिकॉर्ड होता है, जिनको सत्यापित किया जा सकता है। ब्लॉकचेन मुख्य रूप से बिटकॉइन, इथेरियम जैसे क्रिप्टो करेंसी में इस्तेमाल किया जाता है। इसका प्रयोग दो पक्षों के बीच अन्य समझौतों की गारंटी देने वाले स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाने में हो सकता है। अब जानते हैं कि लोक प्रशासन में ब्लॉकचेन का यूज क्या है। तो ब्लॉकचेन से जो है लोक सेवाओं को लोगों तक पहुंचाने की प्रक्रिया में पर्याप्त सुधार आ सकता है। इस प्रकार यह प्रणाली भ्रष्टाचार के विरुद्ध भारत की लड़ाई को नई शक्ति प्रदान कर सकता है। इस प्रणाली में सभी कार्यकलाप और फाइलों का समय के हिसाब से रिकॉर्ड रहता है जो बदला नहीं जा सकता। ये इस प्रकार ये इस प्रकार के सभी रिकॉर्ड एक दूसरे से जुड़े रहते हैं और इनका डेटाबेस विकेंद्रित होते हुए न्यूनतम स्तर तक उपलब्ध रहता है। इस प्रकार ब्लॉकचेन एक कार्यकुशल और लागत की दृष्टि दृष्टि से ऐसा सुचारू डेटाबेस बनाते हैं जिससे छेड़छाड़ लगभग असंभव होता है। अतः अतः कह सकते हैं कि ब्लॉकचेन अपनाने से हमारी सरकारें अधिक पारदर्शी, उत्तरदायी और कार्यकुशल हो जाएंगी। ब्लॉकचेन अपनाने से उत्तरदायी होने के साथ साथ सरकारें अधिक ईमानदार भी हो सकती है। यदि बिटकॉइन की भांति एक सार्वजनिक ब्लॉकचेन बनाया जाता है तो सारी सूचनाएं और कार्यकलाप एक विकेंद्रीकृत डेटाबेस में सदा के लिए सुरक्षित होकर जमा हो जाएंगे। इसका फल यह होगा कि सरकारों को अपने द्वारा दी गई धनराशि से संबंधित गतिविधियों का पता लगता रहेगा और वे उन पर कार्रवाई कर सकेंगी जो धनराशि में हेराफेरी के दोषी पाए जाते हैं। ब्लॉकचेन का एक बड़ा गुण यह है कि इसमें बिचौलियों का अस्तित्व नहीं होता और इस वर्ष के आरंभ में विश्व खाद्य कार्यक्रम ने पाकिस्तान के सिंध प्रांत में खाद्य पदार्थों एवं नगद लेन देन को ब्लॉकचेन प्रणाली में डालते हुए एक परीक्षण किया था। इस परीक्षण में यह प्रणाली उपयोगी साबित हुई और जॉर्डन के अजराक शिविर में रह रहे शरणार्थी आजकल इसी तकनीक का प्रयोग कर खाद्य पदार्थों के लिए भुगतान कर रहे हैं। भारत में आधार कार्ड लगभग सभी को मिल चुके हैं, अतः डिजिटल अर्थव्यवस्था की ओर बढ़ते हुए इस देश के लिए अगला कदम ब्लॉकचेन को अपनाना होना चाहिए। इससे प्रत्येक व्यक्ति का अस्थायी डाटा जमा करने में सुविधा होगी और सुरक्षित ढंग से लेन देन किया जा सकेगा। तो आज के टॉपिक में इतना ही।